जे येशू इन क्रिस्मस के दिनों में मैं आपके दिलों में माता मर्यम के बारे में कुछ इंताय लाना चाहता हूँ सन्योहन का सुसमाचार पहला अध्याए पहला तिरुवाग के आदी में शब्ता, शब्दीश्वर के साथ ता और शब्दीश्वर ता इश्वर के पुत्र को मानजाती की रक्षा के लिए इस दुनिया में आने के लिए पवित्रा आत्मा द्वारा माता मर्यम के गर्ब में आये और जन में माता मर्यम जो के कन्या थी जब उनको स्वरगदूत का संदेशा मिला तब उन्होंने उस संदेशा पर विश्वास किया और बिना कुछ सोचे समझे प्रभू इश्वर کا अनिसरण किया माता मर्यम के जीवन से हमें ये संदेशा मिलता है कि हमें इश्वर के वचनों पर विश्वास करना चाहिए क्योंकि वो विश्वास करने के योग्य है ये क्रिश्मस अन्य क्रिश्मसों से कुछ अलग होना चाहिए तो आईए सोचे, विचारे और अपने विश्वास को अटूट बनाकर एक रिस्वस मनाते हैं और प्रभु एशु से प्रार्त्रा करते हुए एक प्रणामर्या का वादन करते हैं प्रणामर्या का वादन करते हुए एक रिस्वस मनाते हैं